हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख ही चुके हैं कि ये जो रिजल्ट है DFCCIL, ये आप देख सकते हैं dedicated freight corridor corporation of India, इसका शॉर्ट फॉर्म है DFCCIL। और इसके अंदर जो रिजल्ट अभी बाकी था वो था executive operation and BD का, तो वो रिजल्ट भी आज आ चुका है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कट ऑफ क्या गई होगी या रिजल्ट के अंदर कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन किया गया है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे executive operation and BD का जो रिजल्ट है उसके बारे में। ये आप देख सकते हैं, ये इसका रिजल्ट है और इसके अंदर ये कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं, जैसे कि एग्ज़ाम कब कंडक्ट होगा और उसके बाद एक फिजियो टेस्ट होगा इनका, जिसे इनको CBAT कहा गया है। उसके अंदर इनका फिजियो टेस्ट होगा, इसे साइको टेस्ट बोलते हैं। और इसके अंदर इन्होंने जो पेज दिए हैं, रिजल्ट के पेज दिए हैं, वो 50 पेज दिए हैं। और इसके अंदर जो टोटल वैकेंसी थी वो दो सौ सैंतीस वैकेंसी थी और इन्होंने 8 गुना कैंडिडेट को इसके अंदर लिया है। तो लगभग अट्ठारह सौ छियानवे कैंडिडेट को इन्होंने जो है इसमें पास आउट किया है फिजियो टेस्ट के लिए। वहीं अगर बात करते हैं कि इसकी कट ऑफ क्या गई होगी, तो इसकी कट ऑफ जो है एस, अगर मैं जनरल की बात करता हूं तो वो 80 प्लस ही कट ऑफ जो है वो जनरल की गई है, क्योंकि इससे कम में साइको टेस्ट के लिए आपको कॉल नहीं की जा सकती थी। जैसे कि और जो पोस्ट थी DFCCIL की, उसके अंदर भी 80 प्लस कैंडिडेट को ही सिलेक्शन के लिए बुलाया गया है। और जो यूआर के बाद ओबीसी हो गया और एससी हो गया, ये थोड़ा 2-3 नंबर इसके अंदर कम होगा, लेकिन अप्रोक्स जो है वो 65 एससी से लेते हैं और 80 तक यूआर तक आपकी जो है कट ऑफ वो रही होगी। अब इसके अंदर हम देख लेते हैं टोटल जो कैंडिडेट थे वो कितने पास आउट हुए थे। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर टोटल कैंडिडेट आठ सौ छ-, अठारह सौ छियानवे, जैसा कि मैंने बताया था। और ये कोई रैंक नहीं है, ये कोई आप इसको रैंक भी मान सकते हैं, ये सीरियल नंबर है, सीरियल नंबर है ये अट्ठारह सौ छियानवे, यानी कि आप जो पास आउट हुए हैं वो अट्ठारह सौ छियानवे में सौरभ देव पास हुए हैं। ये इनका कोई रैंक नहीं है। आप अगर मानते हैं कि मेरी अट्ठारह सौ छियानवे रैंक है तो आपको साइको टेस्ट की तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। साइको टेस्ट क्या है? साइको टेस्ट के अंदर आपको क्वालिफाई होना है। अगर आप साइको टेस्ट के अंदर अगर आप साइको साइको टेस्ट के अंदर अगर आप मार्क्स ले आते हैं, मार्क्स ले आते हैं, उसके अंदर टी स्कोर के हिसाब से आपके मार्क्स जो हैं वो काउंट होते हैं। और उसके बाद साइको टेस्ट के बाद और आपका प्लस में जो ये टीयर फर्स्ट हुआ है, टीयर फर्स्ट जो हुआ है, इसका दोनों का ही जो मार्क्स होगा वो कैलकुलेट करने के बाद एक फाइनल लिस्ट जारी होगी, फाइनल लिस्ट जारी होगी, उसके आधार पर आपका जो है सिलेक्शन होगा, वो दो सौ सैंतीस कैंडिडेट्स का जो है सिलेक्शन किया जाएगा उसके आधार पर। अगर आपके जो मार्क्स हैं वो कम है, यानी कि आपका सीरियल नंबर कम है, तो ओबियसली आपके मार्क्स भी ज़्यादा हुए होंगे। लेकिन अगर आपका सीरियल नंबर ज़्यादा है तो ओबियसली आपके मार्क्स भी जो हैं वो कम हुए होंगे। अगर साइको टेस्ट में आप आउट ऑफ आउट नंबर ले आते हैं, यानी कि पूरे में से पूरे नंबर ले आते हैं, तो हो सकता है कि आप ज़्यादा नंबर वाले की कैटेगरी के अंदर आ जाएं और आपका सिलेक्शन हो जाए। लेकिन अगर आपके नंबर कम हैं और आप साइको टेस्ट में भी वीक हैं तो आपको पोस्ट मिलना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि साइको टेस्ट के अंदर इतना कुछ नहीं आता। सिर्फ बेसिकली जो है आपका स्पीड का खेल है। अगर आपकी स्पीड अच्छी है, आप चीज़ों को जल्दी से जल्दी समझ लेते हैं, तो आप उसके अंदर अच्छा स्कोर कर पाएंगे। साइको टेस्ट के अंदर बहुत से कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो पूरे पूरे मार्क्स भी ले आते हैं, उनका एक भी मार्क्स नहीं कटता है। अगर आपके साइको टेस्ट में अगर आपने कोई मॉक टेस्ट किया है, अगर उसमें आपके मार्क्स सही आए हैं, तो आप साइको टेस्ट की तैयारी और अच्छे से कीजिए और उसके अंदर कोशिश कीजिए कि आपके पूरे पूरे जो हैं मार्क्स आ जाएं। अगर आपके पूरे पूरे मार्क्स आते हैं तो आप साइको टेस्ट को अच्छे से अच्छा कीजिए, क्योंकि उसके अंदर एग्ज़ाम टाइम में आपके ऊपर एक प्रेशर भी होगा कि सारे क्वेश्चन ठीक ठीक करने और वहाँ पे और बहुत सारे कैंडिडेट भी होंगे, तो आप उससे घबराइएगा नहीं। अगर आपका साइको टेस्ट अच्छा है और आपके मार्क्स भी अच्छे हैं तो आपको डेफिनेटली पोस्ट मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके, शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलें। गवर्नमेंट जॉब की जो आपको अपडेट है वो मिलती रहेगी। Thank you.